हेलो, तो मैं आज आपके लिए एक और वीडियो लेके आ गया हूँ जहाँ पे मैं और एक ऐप का आज मैं Reveal करूँगा। तो गाइज़ ऐप का नाम आपको बताने से पहले मैं बताना चाहता हूँ, ये गाइज़ टेस्टेबल माइंड्स जैसा ही है, यहाँ पे स्टडीज़ मिलता है आपको, लेकिन ये थोड़ा डिफिकल्ट है टेस्टेबल माइंड्स से। टेस्टेबल माइंड्स पे आपको बस नॉर्मल स्टडीज़ करना पड़ता था, जहाँ पे आपको चार पाँच मिनट या मैक्सिमम आधा घंटे के अंदर वो ख़त्म हो जाता था। लेकिन इधर आपको खुद का थोड़ा वीडियो बनाना पड़ेगा, थोड़ा थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है, लेकिन अगर आप इसको अच्छे से करें तो मंथली इसका भाई one hundred to two hundred dollar आपका बन जाएगा, ठीक है। तो चलिए चलते हैं, क्या है ये चीज़ मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। तो गाइज़ जो पहला चीज़ है आपको करना है वो गाइज़ आपको प्ले स्टोर पे जाना है, नहीं तो मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। ऐप का नाम है गाइज़ dscout, ठीक है, लिंक डिस्क्रिप्शन पे, नहीं तो आप जाके गूगल पे प्ले स्टोर पे जाके dscout सर्च करके लिख सकते हैं और उसको डाउनलोड कर सकते हैं। लेकिन ये जो चीज़ है ये आपको वेबसाइट नहीं मिलेगा, इसका एप्लीकेशन ही है, इसका आपको वेबसाइट नहीं मिलेगा। तो गाइस चले चलते हैं, वीडियो को शुरू करते हैं बिना कोई देरी किए। तो गाइस मैं dscout को ओपन करता हूँ अभी। तो गाइस देख रहे हो आप, dscout ओपन हो चुका है। तो जब गाइस पहले आप ओपन करोगे तो देखिए ये बहुत सारे दिखा रहा है, ये सब जो है ये एक एक स्टडीज़ है, ठीक है, बहुत सारे चीज़ आपको दिखाएगा, ठीक है। तो ये बहुत सारे जो है ये सब एक एक स्टडीज़ है। तो गाइज़ अभी स्टडीज़ अगर इतने हैं, टेस्टेबल माइंड्स पे तो ऐसे नहीं आते थे। यहाँ पे देखिए जैसे लिखा है ओपनिंग थर्टी, ओपनिंग ट्वेंटी फाइव, और यहाँ पे रिवर्ड देखिए, ठीक है, one twenty five dollar, twenty five dollar, fifty dollar, fifty dollar, fifty dollar, ninety dollar. तो यहाँ पे रिवार्ड भी बहुत ज़्यादा है, ठीक है, और इसलिए आपको थोड़ा टू ट्वेंटी डॉलर, तो इसलिए आपको ज़्यादा करना पड़ेगा। अभी पहले आप जब यहाँ पे आओगे तो आपको अकाउंट बनाना पड़ेगा, ठीक है। अकाउंट बनाने के लिए पहले आपको साइन इन करना पड़ेगा, मैं आपको दिखा देता हूँ। साइन इन करना है, फिर यहाँ पे साइन अप पे दबाना है, फिर आपका नाम, ईमेल एड्रेस, पासवर्ड देके साइन अप पे क्लिक करना है, ठीक है। मैं आपको करके वो वाला प्रोसेस, ये वाला प्रोसेस करके मैं आपको नेक्स्ट प्रोसेस पे दिखता दिखाता हूँ। तो गाइज़ हमने साइन अप कर लिया है। साइन अप करने के बाद ये कुछ ऐसे दिखाएगा, स्काउट टर्म्स एंड कंडीशंस, आपको ओके पे दबाना है, ठीक है। यहाँ पे फिर आना है और फिर पूरा इसको नीचे लेके यहाँ पे एग्री, I agree पे दबाना है, ठीक है। तो I agree पे दबाने से आपको दिखेगा ये, देखिए अभी आपको ये फ़ोन नंबर पूछेगा आपका, ठीक है, फ़ोन नंबर आपको दे देना है, ठीक है। मैं फ़ोन नंबर देके आपको नेक्स्ट स्टेप पे मिलता हूँ। तो गाइज़ देखिए मैं अभी वेरीफाई कर चुका हूँ मेरा फ़ोन नंबर को। फ़ोन नंबर वेरीफाई करने के बाद ये कुछ ऐसे दिखा रहा है, ठीक है। लेकिन अगर आप कहीं भी अगर आप क्लिक करें, देखिए, ठीक है, अभी कोई भी ये जो स्टडीज़ है इसको आपको करना कैसे है, ठीक है, मैं ये आपको बता दूंगा। लेकिन अगर आप स्टार्टिंग जब साइन इन करोगे तो ये कोई भी अगर आप स्टडी पे क्लिक करके स्टार्ट अप्लाइंग पे दबाओगे ना, तो ये आपको देखिए अपना जो प्रोफाइल है उसको कंप्लीट करने बोलेगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पे कुछ भी नाम से यहाँ पे अकाउंट खोल दिया हूँ, एक डमी अकाउंट। बर्थडे आपको कर देना है। मैं अपना मेन जो अकाउंट है वो यहाँ आपको शो नहीं कर रहा क्योंकि मेन अकाउंट थोड़ा उसमें मैं काम किया हूँ इसलिए। तो अक्टूबर हो गया, मैं कुछ भी दे देता हूँ यहाँ पे, ठीक है। अक्टूबर फिफ्टीन नाइनटीन नाइन्टी सेवन दे देता हूँ। जेंडर आपको मेल देना है गाइस या वुमेन जो भी है आपका दे देना गाइस। एथनिसिटी पे आपको एशियन देना है, ठीक है। कंट्री पे इंडिया या फिर जो भी कंट्री से आप बिलोंग करते हो वो दे देना, ठीक है। इंडिया दे दिया। उसके बाद सिटी पे आपको गाइस देना है अपना सिटी जो भी है दे देना। पेपाल ईमेल ऑप्शनल है, लेकिन गाइस पेपाल ईमेल आपको देना पड़ेगा कोई भी पेमेंट रिसीव करने के लिए, ठीक है। तो ये सारे पेमेंट जो करते हैं पेपाल को करते हैं, ठीक है। तो अभी सिटी पे लिख के मैं आपको नेक्स्ट स्टेप पे मिलता हूँ, ठीक है। गाइस आप देख सकते हो मैं अभी अपना प्रोफाइल को अपडेट कर चुका हूँ, ठीक है। प्रोफाइल को अपडेट कर लिया हूँ मैं, जितना भी अपना जो प्रोफाइल पिक्चर भी ये बोलेगा देने के लिए वो भी दे दिया हूँ। और इसको आपको करने के बाद ये जो सारे स्टडीज़ दिखा रहा था वो आपको अभी नहीं दिखाएगा क्योंकि वो आ, कुछ लोकेशन बेस्ड था, ठीक है। सोच लीजिए कोई एक स्टडी होगा जो कि रिसर्चर को या फिर जो भी कंपनी को उसको बस यूएस के लोगों के साथ करना होगा तो वो आपको दिखाएगा नहीं, ठीक है। अभी ये प्रोफाइल को अपडेट करने के बाद ये वाला वही स्टडीज़ को दिखाएगा जो आपको आपके लोकेशन के लिए स्पेसिफिक हो, ठीक है। और एक चीज़ याद रखिए, यहाँ पे स्टडीज़ हमेशा नहीं आता, कभी-कभी आता है, लेकिन हर एक स्टडी का पेमेंट रेट बहुत ज़्यादा रहता है। लेकिन स्टार्टिंग होता है कभी-कभी फाइव डॉलर से लेके हंड्रेड फिफ्टी डॉलर तक भी मिल जाता है अगर आप स्टडी को कंप्लीट करते हो तो, ठीक है। तो चलिए चलते हैं, अगर आप महीने में एक भी स्टडी करते हो तो वो भी बहुत बड़ी बात है। तो ओके, क्लोज करते हैं इसको। देखिए अभी मैं करने के बाद मेरे को बस एक स्टडी दिखा रहा है अभी जो मेरे लिए अवेलेबल है अपना लोकेशन के लिए, जिसका रिवार्ड गाइस देख रहे हो फिफ्टी डॉलर है और ओपनिंग्स थर्टी है। तो गाइस इसमें करना क्या है मैं आपको बता दूं, तो इसको आपको क्लिक करना है, ठीक है, क्लिक करना है। आपको मैं बता दूं कोई भी चीज़ यहाँ पे, यहाँ पे जितना भी स्क्रीनर जो जितना भी यहाँ पे आपको दिखेगा स्टडीज़, हर स्टडी को करने से पहले आ, मतलब यहाँ पे एक्सेप्ट, एक एक्सेप्ट करने के लिए आपको एप्लीकेशन देना पड़ेगा, ठीक है। ये ओपनिंग थर्टी है तो यहाँ पे टोटल थर्टी जन सिलेक्ट होंगे, बहुत जन अप्लाई करेंगे लेकिन बस थर्टी जन सिलेक्ट होंगे, ठीक है। और कैसे करेंगे मैं आपको बता दूं, तो इसको आपको क्लिक करना है, ठीक है। और ये पहले ही क्या करेगा, एक स्क्रीनर पूछेगा। स्क्रीनर में क्या होता है मैं आपको बता दूं, तो स्क्रीनर में जैसे यूज़र टेस्टिंग में स्क्रीनर रहता था, यहाँ पे भी ऐसे स्क्रीनर रहता है। स्क्रीनर में ये क्या करेंगे, ये आपको कुछ क्वेश्चंस पूछेंगे, उनको कुछ स्पेसिफिक लोगों लोग चाहिए होंगे, ठीक है। सोच लीजिए उनको चाहिए होंगे कुछ लोग जो कि माइक्रोसॉफ्ट के कुछ एप्लीकेशंस यूज़ करते होंगे, तो वो उसी बेसिस पे क्वेश्चन आपको स्क्रीनर पूछेंगे। अगर वो स्क्रीनर आप पास होते हो तो वो बोलेंगे थोड़ा छोटा सा ट्वेंटी फाइव सेकंड या फिफ्टीन सेकंड का एक वीडियो बनाना है, खुद का आ, खुद का वीडियो बनाना है, जिसको जिसमें आपको एक्सप्लेन करना है कि आपको क्या क्या करते हो आप इंग्लिश पे, ठीक है। तो ये वाला चीज़ आपको ध्यान पे रखना है। ये करने से गाइस देखिए ये आपका देखिए मतलब यहाँ पे पैसा तो कमाएंगे, लेकिन एक चीज़ जिसका स्पीकिंग स्किल भी नहीं है, स्पीकिंग स्किल भी यहाँ पे डेवलप हो जाएगा। तो ये एक अच्छा अपॉर्चुनिटी है, आपको यहाँ पे आना है, ठीक है। स्क्रीनर का आंसर किसी को नहीं पता होता है, ठीक है। स्क्रीनर पूरा रैंडम होता है, स्टार्ट अप्लाइंग करना होता है इधर। और देखिए यहाँ यहाँ पे क्वेश्चन पूछना है, ये बोल रहा है कि आपको बोला जाएगा, ये जो स्टडी पे आपको बोला जाएगा लैपटॉप और डेस्कटॉप पे कैमरा और माइक्रोफोन, मतलब अगर आप एक्सेप्ट होते हो तो सारे में नहीं रहता, जो रिसर्चर को का मन होता है वो वहीं पे वो बोल देते हैं, ठीक है। येस डेफिनेटली हम करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं गाइस। यहाँ पे which statement base describes your current situation, employment full time, employed full time. देखिए हम कहीं भी कहीं पे भी यहाँ पे रिजेक्ट हो सकते हैं। मैं बस आपको एक स्क्रीनर का एग्जांपल दिखा दे रहा हूँ, ठीक है। Can you tell us more about your current work school situation. तो गाइज मैं यहाँ पे बोल दूँ I am working remotely hundred percent, तो नेक्स्ट कर देता हूँ। अभी मैं बोल दूँगा do you do any of the following apply to you, please choose all that apply. तो गाइज मैं बोल दूँगा कि none of this apply to me. Next question पे चलते हैं गाइज। चलिए हम अभी तक स्क्रीनर पास स्क्रीनर पे हैं। तो ये बोल रहा है which Surface Go device do you have. तो ये देखिए गाइस मेरे पास तो सरफेस गो नहीं है, ठीक है, तो मैं ये स्टडी कर नहीं पाऊँगा, ठीक है, फिर भी मैं आपको दिखा दे रहा हूँ। तो यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ सरफेस गो ओरिजिनल, नेक्स्ट पे दबाता हूँ और बोल रहा है which best describes how you use your Surface device. तो मैं बोल दूंगा एज माई प्राइमरी डिवाइस, ठीक है। अभी भी हम स्क्रीनर पे हैं। अगर कहीं पे भी कोई भी क्वेश्चन, मतलब हम कोई कोई भी ऑप्शन अगर सिलेक्ट करें और ये हमें निकाल दिया, इसका मतलब ये सोच लीजिएगा कि वो आपको स्क्रीनर से निकाल दिया है, ठीक है। तो स्क्रीनर इसलिए होता है। ये बोल रहा है कि अभी हम सरफेस गो को क्यों यूज़ करते हैं, ब्राउजिंग करने के लिए, data related, design related, email related, gaming related, online remote meetings के लिए, six people और मोर, ऑनलाइन शॉपिंग के लिए, सोशल मीडिया के लिए, वॉचिंग के लिए, वर्ड प्रोसेसिंग। मैं यहाँ पे कुछ भी मार रहा हूँ, ठीक है, आपको बस दिखाने के लिए कि कैसे होता है स्क्रीनर। तो ये इस पर भी हम सिलेक्ट हो चुके हैं। अभी हम किसके साथ शेयर कर रहे हैं, मैं फर्दर मार दे रहा हूँ, ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहा हूँ। चलो यहाँ पे भी हम सिलेक्टेड हैं। How did you acquire your Surface Go device, तो मैं यहाँ पे मार दूँ this device was a purchased by me. Next question मारते हैं। चलिए अभी देखिए बोल रहा है कि in one to two sentences tell us the most important things you use the device to do. यहाँ पे अगर आपके पास सरफेस गो है तो आपको लिखना है आप क्या करते हो, ठीक है। मोस्ट जगह पे आपको बोलेगा वीडियो एक रिकॉर्ड करके बोलने के लिए क्या करते हो, यहाँ पे बोला है कि आंसर करने के लिए, तो आपको आंसर करना है। अगर आप सिलेक्ट होते हो तो तीस जन में से कोई भी तीस जन सिलेक्ट होंगे और तीस जन को फिफ्टी फिफ्टी डॉलर ईच मिलेगा गाइस। और अ, मतलब सिलेक्ट होने के बाद आपको छोटा सा कुछ वो बोलेंगे करने के लिए, वो करने के बाद गाइस फिफ्टी डॉलर्स आपको मिलेगा। तो ये बहुत ही एक अच्छा अपॉर्चुनिटी है गाइस, बहुत कम जन को पता है। और यहाँ पे प्ले स्टोर का रेटिंग पे मत जाइएगा क्योंकि रेटिंग शायद इसका ख़राब है थ्री पॉइंट फाइव, क्योंकि क्यों रीज़न क्या है मैं आपको बता दूँ तो मैक्सिमम जन यहाँ पे क्वालिफाई नहीं कर पाते। ओनली रीज़न इज़ वो ट्राई भी नहीं करते इंग्लिश पे बोलने के लिए, अपना वो जो होता है ना अपना जो कंफर्ट जोन से निकलते नहीं, यहाँ पे वीडियो बनाने का उनको रहता है कि भाई वीडियो नहीं बना सकते हम, हम क्यों वीडियो, वीडियो बनाएंगे। तो भाई ये आपको कंफर्ट जोन से निकलना पड़ेगा, अच्छे से मेहनत करना पड़ेगा। तो ये गाइस गारंटी होगा, आप एक बार ट्राई कीजिएगा। ये वाला जो सरफेस गो का अभी करंटली है, ये तो अभी आपके लिए आ, मतलब अप्लाई नहीं करेगा। लेकिन अभी नेक्स्ट से जब भी कुछ आएगा ये वाला चीज़ भी मैं अभी Telegram Channel पे डालना शुरू कर दूंगा, जब भी dscout पे स्टडी आना स्टार्ट होगा, ठीक है गाइज। तो गाइज़ ये हो गया dscout के बारे में कंप्लीट प्रोसेस में बोल दिया, ठीक है। और हाँ, अगर यहाँ पे आप सिलेक्ट होते हो, ये भी चीज़ मैं बोल देता हूँ, अगर यहाँ पे आप सिलेक्ट होते हो थर्टी में से, तो थर्टी जो सिलेक्ट होंगे, ये ओपनिंग्स में से हर स्टडीज़ में ओपनिंग रहता है, जितने जन भी सिलेक्ट होते हैं उनको वो कुछ छोटे से काम देते हैं, ठीक है। वो काम जितना इतना बड़ा भी नहीं होता है, और वो काम करने के बाद आपको आपका पैसा मिल जाएगा विद इन सेवन डेज़ आपके पेपल अकाउंट के पेपल अकाउंट में, ठीक है। तो गाइज़ ये हो गया पूरा dscout स्टडी के बारे में। होप करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। और गाइज़ एक लाइक share और subscribe कर दीजिए, लाइक कर दीजिए वीडियो को, क्योंकि मैं इतना मेहनत करता हूँ, थोड़ा मोटिवेशन मेरे को मिल जाता है, ठीक है गाइज़। मैं जल्दी milunga आपको नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए guys bye bye, take care and guys happy earning.